महेंदु जी एवं भूनाजी का मिलाप, बजौरी कांजरी और ढाई करोड़ का जेवर। उधर बिजौरी कांजरी सारे संसार में घूमते फिरते खेल दिखाते हुए बगड़ावतों से बड़ा दानवीर ढूंढती रहती हैं। जब कागरू देश में वह अपना करतब दिखा रही होती है तो उड़ती हुई पंखनियों से बात करती है। बिजौरी गिरजनियों से पूछती है, ए गिरजनिया कहाँ जा रही हो, मुझे बगड़ावतों के हाल बताती जाओ। गिरजनिया कहती है, नियाजी ने बहुत जोर का भारत कर्यो है, हमको उसी ने धपाया है, पेट भर दिया है। बिजौरी को विश्वास नहीं होता है और गिरजनियों से कहती है कि तुम झूठ बोलती है। फिर बिजौरी अपने साथियों से कहती है, अब बांस उखाड़ो, सभी सामान इकट्ठा करो और बाबा रूपनाथ के पास चलो। हम जिनके गुणगान कर रहे हैं वो बगड़ावत अब नहीं रहे। बिजौरी कांजरी बाबा रूपनाथ के पास रूपाहेली जाकर बगड़ावतों के बारे में उनसे पूछती है। बाबा जी बताते हैं कि तेईस बगड़ावत भाई राव जी के साथ युद्ध में काम आ गए हैं। चौबीसवां तेजाजी पाटन में है, तू उसके पास चली जा। बाबा रूपनाथ की बात सुनकर बिजौरी अपने डेरे लादकर आगे बढ़ जाती है और पाटन आकर डेरा डाल देती है। वहां तेजाजी से मिलकर बाकी बगड़ावतों और अपने आधे जेवर के बारे में पूछती है। तेजाजी बिजौरी को बताते हैं कि तू अजमेर चली जा, वहां पर सवाई भोज का लड़का मेहंदू जी है जो तुमको तुम्हारा आधा गहना दे देगा। अजमेर राजा बिसलदेव का राज्य होता है। उधर मेहंदू जी अजमेर में बड़े हो जाते हैं। वहां राजा बिसलदेव के दरबार में बैठते हैं। मेहंदू जी बटूर के थानेदार होते हैं जो कि राजा बिसलदेव के राज्य में होता है, इसलिए वह उनकी कचहरी में बैठते थे। जब बिजौरी कांजरी को विश्वास होता है कि बगड़ावत भाई तो सभी रण में मारे गए और सवाई भोज के बड़े बेटे मेहंदू जी के पास सवाई भोज ने उसका आधा जेवर छोड़कर रखा है और वो अजमेर में है, तो वह अपना सामान लादकर अजमेर आती है। वही अपना करतब दिखाना शुरू करती है। बहुत ऊंची आसमान में रस्सी बांधकर उस पर चढ़कर एक बांस हाथ में लेकर अपने करतब दिखाती है। तमाशा दिखाते हुए वो सवाई भोज के गीत गाती है। बिसलदेव जी अपने छोटे बड़े सभी राजाओं को लेकर आते हैं और बिजौरी से कहते हैं कि बिजौरी, मैं तुझे हाथियों का जोड़ा देता हूँ, दस गांव का पट्टा लिख देता हूँ। तू आज से सवाई भोज का नाम लेना छोड़ दे और मेरा नाम लेने लग जा। बिजौरी कहती है कि आप अपने गांव किसी चारण भाटों को दे दो, मैं तो सवाई भोज का नाम नहीं छोड़ सकती हूँ। मैं सारी पृथ्वी की परिक्रमा करके आई हूँ, लेकिन सवाई भोज जैसा दाता मुझे आज तक नहीं मिला। राजा बिसलदेव जी फिर कहते हैं कि ये बिजौरी, तू क्यों मरे हुए के गीत गा रही है, तुझे उससे क्या मिलेगा? तू मेरे गीत गा, मैं तेरे को सोने की मोहरें दूंगा। बिजौरी वापस जवाब देती है कि सवा करोड़ के जेवर मैंने धारण कर रखे हैं, अगर तुम सवा करोड़ के जेवर देकर ढाई करोड़ पूरा कर दो तो मैं तुम्हारे गीत गाने लग जा। जब तक मैं सांस ले रही हूँ तब तक तो मैं सवाई भोज को नहीं भूल सकती। ये बात भैरुंदा का ठाकुर सुन लेता है और मेहंदू जी को बताता है।
मेहन जी को याद आता है कि मेरे पिताजी ने मुझे कुछ धन जेवर दिया था, वो पोटली इसी बिजौरी की अमानत है। मेहंदू जी तिजोरी खोलकर तलाश करते हैं, वहां एक ढाल के नीचे रुमाल में बंधी पोटली मिल जाती है। ढाल पर लिखा होता है बिजौरी कांजरी का शरीर का आधा जेवर जो उसे दे देवे। मेहंदू जी पोटली लेकर वहां आते हैं जहां बिजौरी अपना करतब दिखा रही है। मेहंदू जी नीचे से बिजौरी को आवाज लगाते हैं कि मैं सवाई भोज का लड़का मेहंदू तेरे शरीर का आधा जेवर तुझे देने आया हूँ। मेहंदू जी को आता देखकर बिजौरी उतावली हो जाती है। मेहंदू जी आकर बिजौरी को सारा गहना देते हैं और कहते हैं कि यह आपकी अमानत है। बिजौरी मेहंदू जी से सारा श्रृंगार लेकर पहन लेती है। मेहंदू बिजौरी को कहते हैं कि तेरे पीछे मैंने बहुत गोते खाए, तुझे बहुत ढूंढा। पिताजी कह गए थे कि दिया हुआ दान घर में नहीं रखना, इसलिए हमने आपको अब यह अमानत दे दी। बिजौरी मेहंदू जी को आशीष देती है और कहती है कि अपने बाप का बैर जरूर निकालना। बिजौरी कांजरी का जेवर देकर मेहंदू जी अजमेर से अपने थाने बटूर में वापस आ जाते हैं।